जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल SG STUDY पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे अग्निवीर वायु रिजल्ट 2023 के बारे में। जैसा कि सारे बच्चे परेशान हैं अभी रिजल्ट को लेकर कि रिजल्ट किस डेट को आने वाला है, और आज की इस वीडियो में एक एक चीज़ आप लोगों को डिटेल में बताएंगे कि आप लोग का जो रिजल्ट है वो किस डेट को आएगा, साथ ही साथ रीज़न बताएंगे कि उस डेट को क्यों आने वाला है। उसके बाद आप लोग को ये भी बताएंगे दोस्तों कि इस बार का कट ऑफ क्या लग सकता है और रिजल्ट आने में इतना डिले क्यों हो रहा है, उस पर भी हम लोग बात करेंगे, ठीक है। सब कुछ आप लोगों को डिटेल में बताएंगे, बस वीडियो को पूरा देखिएगा और इस वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि दोस्तों अभी तक रिजल्ट आज आना चाहिए, क्योंकि एग्जाम डेट से ठीक पंद्रह दिन के अंदर अंदर या पंद्रह दिन होते ही एयरफोर्स क्या करती है, अपनी तरफ से रिजल्ट को जारी कर देती है। लेकिन अभी तक ऐसा नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ मेरे भाई? पिछले बार की अगर देखो तो बारह दिन के अंदर रिजल्ट इन्होंने जारी कर दिया था, लेकिन इस बार क्यों नहीं? तो मैं बता दूं दोस्तों, अभी आप लोगों को पता होगा कि अभी कुछ दिन पहले ही हमने क्या कहते हैं एक वीडियो डाला था एयरफोर्स ओपन रैली के बारे में, ठीक है, कि एयरफोर्स ओपन रैली फरवरी में होने वाला है मेरे भाई, और एक फरवरी से लेकर सात फरवरी के बीच में शायद से आ, होने वाला है रैली। तो उसी के कारण क्या हुआ था, इस बार रिजल्ट में डिले हुआ मेरे भाई, क्योंकि एयरफोर्स के जितने भी वर्कर्स थे, ठीक है, अंदर काम करते जितने भी ऑफिसर या जो भी सोल्जर लोग हैं, ठीक है, एयरमैन है, वो सब के सब वहाँ पे चले गए थे रैली कंडक्ट करवाने, क्योंकि भाई एक दो स्टेट के नहीं थे, लगभग उसमें कम से कम छः से सात स्टेट को कवर किया गया था इस रैली के बीच में, जिसमें कि आप लोगों को पता होगा केरला था, कर्नाटका था और मतलब कि तेलंगाना था, आंध्र प्रदेश, इन सभी स्टेट को कवर किया गया था। आप लोगों को पता होगा, सब कुछ मैंने डिटेल में बताया था। उसी के कारण डिले हुआ है। सबसे पहला रीजन आप लोग जान लो, ठीक है, रिजल्ट लेट होने का। दूसरा आप बात करते हैं कि अब रिजल्ट कब तक देखने को मिल जाएगा। देखो मेरे भाई, आप लोग का जो एग्जाम है वो चौबीस जनवरी को ख़त्म हुआ। अगर इस डेट से देखा जाए तो कम से कम तो पंद्रह दिन तो होने दो मेरे भाई, पंद्रह दिन होगा या पंद्रह से बीस दिन होने दो, बीस दिन होते होते रिजल्ट देख देखने को मिल जाएगा। और आप जब भी देखोगे ना तो एयरफोर्स हो गया, नेवी हो गया, ये सब रिजल्ट जो है ना अधिकतर आप लोग को सैटरडे या संडे को जारी करता है। और तो अभी देखोगे ना तो अब आप बात करते हैं कि अब तो रैली कंडक्ट हो चुका है, तो अब रिजल्ट कब देखने को मिल जाएगा? तो रिजल्ट आप लोग को देखने को मिल जाएगा मेरे भाई। अभी जो डेट आप लोग देख रहे हो क्या है, आज का डेट है दस आप लोग का फरवरी हो रहा है, ठीक है। अब देखो लो कि आप लोग का रिजल्ट दस से पंद्रह फरवरी के बीच में आप लोग को देखने को मिल जाएगा, ठीक है। यानी कि हो सकता है दोस्तों आज शाम तक आ जाए, लेकिन बहुत कम उम्मीद है, लेकिन पंद्रह फरवरी तक आ जाए। आज देखोगे तो शुक्रवार है, कल दोस्तों शनिवार है, ग्यारह फेब क्या है शनिवार है और बारह फेब संडे है। तो कल और परसों आने का बहुत ज़्यादा चांसेस है, क्योंकि सैटरडे और संडे को ज़्यादातर रिजल्ट जो होते हैं वो आउट होते हैं। आप लोग को ये बात पता होना चाहिए डिफेंस के, ठीक है। और एयरफोर्स भी इसी दिन ज़्यादातर रिजल्ट अपने आउट करते हैं। अगर बिलीव नहीं हो रहा तो पिछले जाके आप लोग रिजल्ट भी देख सकते हो, ठीक है। तो हो सकता है कि कल आ सके या परसों आ सके, लेकिन पंद्रह के अंदर अंदर आप लोग का एयरफोर्स का रिजल्ट जरूर देखने को मिल जाएगा मेरे भाई।
अब देखो कि रिजल्ट तो आ जाएगा मेरे भाई, लेकिन नंबर कितने चाहिए। देखो कि इस बार के पेपर का जो लेवल है ना, एक तरह से मॉडरेट लेवल के पेपर पूछे गए, ज़्यादा ईजी नहीं, कोई कोई शिफ्ट ईजी भी थे, ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि ईजी नहीं पूछे गए। तो इस बार तो नॉर्मलाइजेशन वाला सिस्टम है मेरे भाई, तो टेंशन नहीं लेना। जिनका हार्ड शिफ्ट है उनका मतलब कि नॉर्मलाइज करके उनके बराबर नंबर कर दिया जाएगा, जिनका क्या है दोस्तों इजी शिफ्ट है, ठीक है, वो कर दिया जाएगा इस बार। तो सो घबराने की बिल्कुल भी बात नहीं है। अब हम बात कर लेते हैं सर इस बार एक्स का कट ऑफ कितना जा सकता है और वाई का कट ऑफ कितना जा सकता है। पिछले बार की बात करें तो पिछले बार जो एक्स का कट ऑफ गया था मेरे भाई वो गया था 28 नंबर गया था। वही वाई की बात करें तो वाई में लगभग वही 34 या 35 नंबर गया था, इसी तकरीबन गया था, शायद 34 ही गया था मेरे करीब से, ठीक है। तो इतना नंबर पिछले बार गया था। और उसके बाद बात है, ये तो था आप लोग का फेज़ वन के लिए था, और लेकिन आप लोगों का फाइनल सिलेक्शन इस बार इतना पर नहीं हुआ था। जब पीएसएल आया था मेरे भाई, पीएसएल आया था तो ये सीधा 28 से मेरे भाई पता है कितना चल गया था, ये 28 से 34 के तकरीबन चला गया था नंबर, और ये 35 था शायद मेरे को लग रहा है, तो 35 से ये बस पॉइंट में बढ़ा था, 35.75 के तकरीबन या फाइव जीरो ऐसी, मतलब आधा नंबर बढ़ा था एक मान सकते हो, या एक नंबर मान लो 35 से 36 इतना गया था पीएसएल के अंदर। तो मैं बताऊं कि इस बार तो आप लोग का जो है ना फेज़ वन के लिए जो कट ऑफ रह सकता है ना एक्स के लिए 31 नंबर लाते तो हो जाएगा आराम से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आप फेज टू के लिए प्रिपरेशन कर सकते हो। वहीं बात करते हैं वाई के लिए भाई, तो वाई के लिए कम से कम आप लोग का 33 से 34 नंबर तो होना ही चाहिए मेरे भाई, ठीक है। 33 34 की हो तो चांसेस है कि हो जाए, लेकिन इतना पे आप लोग का जो है ना फाइनल सिलेक्शन तक नहीं जा पाओगे, इसके लिए आप लोग को ज़्यादा नंबर करने होंगे। अब बात कर लेते हैं कितना करने होंगे। देखो अब बात करेंगे एक्स के अंदर, तो एक्स के अंदर आप लोगों को कम से कम ना 38 से 40 के बीच में स्कोर कर लो या 41 के बीच में, इतना करते हो ना मेरे भाई तो आप लोग 100% सेफ हो मेरे भाई, कोई नहीं रोकेगा। या आप लोग कितना जाते हो मेरे भाई, एक तरह से बोल सकता हूँ कि 37 नंबर भी रहता है ना तो 100% सेफ हो मेरे भाई, कोई नहीं रोक सकता सिलेक्शन आप लोग का एक्स के अंदर। वही वाई के अंदर बात करते हैं मेरे भाई, तो वाई के अंदर आप लोग का 37 नंबर है ना तो कोई नहीं रोकेगा, आराम से सिलेक्शन हो जाएगा 37 नंबर पे, इससे ज़्यादा बढ़ना भी नहीं है, बढ़े हो तो और सेफ हो, लेकिन 37 नंबर पे भी फाइनल सिलेक्शन तक आप लोग जा सकते हो, इससे ज़्यादा फाइनल सिलेक्शन के लिए कट ऑफ नहीं लगेगा। तो कट ऑफ के बारे में भी आप लोगों को बता दिया हूँ, आप लोग का क्या राय है कट ऑफ के बारे में एक बार कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। आप लोग को अभी मैंने क्लियर किया कि आप लोग का रिजल्ट जो है किस रेट को आ रहा है, आप लोग का एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रहने वाला है, और आप लोग को पता चल चुका है कि रिजल्ट डिले में क्या कारण है। I hope कि जो भी एयरफोर्स की रिगार्डिंग डाउट बनने थे वो मैंने क्लियर कर दिया, कोई भी डाउट नहीं बचा होगा। अगर अभी भी कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हो। और मेरे भाई आप लोग हमारे Second Channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना मेरे भाई, वहाँ पे भी बहुत अच्छी अच्छी वीडियो क्लास आप लोगों को देखने को मिलेंगे, अपडेट देखने को मिलेंगे। और एयरफोर्स का मैं वहाँ पर रीजनिंग का क्लास लेने वाला हूँ, तो आप लोग जाके सब्सक्राइब कर लो मेरे भाई। और यहाँ भी क्लास चलेगा एयरफोर्स के, ठीक है, रीजनिंग का और मैथ का, दोनों का, वाई ग्रुप का, ठीक है, वाई ग्रुप का पूरा चलने वाला है। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हो, टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हो, लिंक सभी का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, जिनसे कि उनका भी जो डाउट है वो पूरा अच्छे तरीके से क्लियर हो पाए। बाकी हम मिलते हैं दोस्तों एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।